देरी फार्म पे ड्राय मैटर कैसे पूरा किया जाए और कितना ड्राय मैटर एक दिन में देना चाहिए एक आएं को तो आज इस वीडियो में हम इसके बारे में बात करेंगे तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना एंड तक जरूर देखना तांकि आपको पूरी इसके बार में मिल सके आप सबकी दिमांड की उपर ये वीडियो आई है तो फिर इसको लाइक एंड शेयर जरूर करना जो फर्स टाइम देख रहे हैं वो मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए तो फिर विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम चलिए फिर शुरू करते ह जब भी हम डेरी फार्म पे फीड जा फॉर्डर की बात करते हैं कि हम गाएं को क्या खिलाएंगे तो सबसे ज़्यादा जो जरूरी बात होती है कि हमने उनका ड्राइ मैटर कैसे पूरा करना है फीड देते हैं फॉर्डर देते हैं फॉर्डर हमारे पास सालिज भी हो सकता ह हम green fodder के उपर भी काम करते हैं तो आज इस वीडियो में दोनों के उपर हम बात करेंगे green के उपर भी और salage के उपर भी इन दोनों में दो चीज़े मीन होती है एक तो moisture आता है एक आता है dry matter हमें moisture से कोई मतलब नहीं है हमने इसको गिनना ही नहीं है हमें सारा मतलब अपने dry matter से है dry matter से ही हमें सारा कुछ मिलेगा carbohydrates मिलेंगे, proteins मिलेंगे जो भी vital nutrients हमारी गाएं को चाहिए अपनी body maintain करने के लिए अपनी दूद की production maintain के लिए वो सब कुछ उसे dry matter से मिलेगा तो हमें उसका dry matter पूरा करना है एक दिन में dry matter मेली दो चीज़ों के उपर depend करता है सबसे पहला आता है उसका body weight कितना है फिर वो दूद कितना देती है अगर आपको body weight गाएं का नहीं करना आता है तो आप नीचे comment section में मुझे बता देना इसके उपर मैं एक video बना दूँगी कि गाएं का body weight कैसे हम पता कर सकते है अगर आपको नहीं पता तो मैं video ज़रूर डाल दूँगी अब तक के लिए हम आगे बात करते हैं कि body weight होता है दूसरी होती है milk production हम इस video में बात करेंगी कि अगर आपका average body weight 600 kg है आपकी गाएं का 3% body weight के हिसाब से आप calculate करेंगे जैसे हमारा 600 kg का जो 3% होता वो होता 18 kg मतलब हमने अपनी गाएं को एक दिन में 18 kg dry matter पूरा करना उसके body weight के हिसाब से अगर आपकी गाएं 5 quintal की है जहां 400 kg की है आपने उसका 3% निकालना रहा तो वो आपका एक दिन का dry matter आ जाएगा अब हम बात करें थे 600 kg की गाएं जो 25 kg दूद देती है उसका 3% के हिसाब से 18 kg हमने उसका dry matter पूरा करना है ताकि वो उसकी health भी अच्छी रहे उसका दूद भी अच्छा बना रहे और उसकी conception भी अच्छी हो तो इसे हम पूरा कैसे करेंगे वो इस वीडियो में हम आगे बात करते हैं हम उसको 9 kg फीड देते हैं उसके दूद के लिए 1 kg फीड हमने उसके देनी है उसकी body को maintain करने के लिए यह उसके लिए sufficient है इससे ज़्यादा उसको ज़रूरत नहीं होगी 9 kg फीड होती है यह total हमारी 10 kg होगी 9 kg उसके दूद के लिए 1 kg उसकी body को maintain करने के लिए 10 kg फीड का जो dry matter आता है वो 88 से 90 परसेट आता है 90 परसेंट आप लेके चलिए तो आपकी 10 kg फीड में उसका 9 kg आपका dry matter वो पूरा कर देती है यह तो होगी हमारी फीड की बार जब आप उसको concentrate दे रहे हैं तो 10 kg उसका 9 kg उसको dry matter मिल जाता है अब बाकी रहे हमने उसका 18 kg पूरा करना था बाकी हमारा रहे गया है 9 kg वो हम कैसे पूरा करेंगे अगर तो आप silage पर काम करते हैं तो आपको tension लेने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि silage की quality बहुत अच्छी होती है आपका अराम से 22-25 जा 30 % जो है वो dry matter निकल आता है हम average लेके चलते हैं कि अगर आपका average 25 % भी dry matter आरा आपके silage का तो आगर आप अपनी गाये को 50 kg 45 kg एक दिन में जो खिलाते हैं उसको silage तो आपका 11.2 kg उसका dry matter आपके silage से निकल आएगा आपको तुड़ी की तो जरूरत ही नहीं पड़ेगी इसको आप 9 kg जो फीड का dry matter आएड था उसके साथ आड़ कर लेजे तो आपका 20.2 kg आप dry matter उसको पूरा करते हैं उसकी जरूरत ही उसको 18 kg की हमने उसको पूरा करके दिया 20.2 kg अगर आपके silage की quality थोड़ी कम है तो आपका थोड़ा कम भी आजाएगा तब भी आप 18 kg इसको पूरा करके दे सकते हैं अब next बात करते हैं जिनके पास silage नहीं है जो green पे काम करते हैं वो कैसे पूरा करेंगे फीड तो आपने खिला नहीं है फीड आपने खिला ही तो 9 kg तो यहां से आपका पूरा हो गया ठीक है अब हमें जो बाकी 9 kg है वो पूरा करना है आप उसको 4 kg तूड़ी खिलाएगे तूड़ी का सबसे बड़ा फादा ही है कि उसमें 90% आपका dry matter जाता है जो green fodder होता है उसमें हम average लेके चलते हैं कि 20% उसका dry matter होता है 20% के हिसाब से अगर आप 35 kg हरा चारा खिलाते हो अपनी गाएं को एक दिन में तो वो उसको 7 kg का dry matter देता है साथ किलो आप 9 kg अपने फीड खिला दी साड़े 3 kg अपने तूड़ी में से ले लिया साथ किलो अपने हरे चारे में से ले लिया तो 19.5 kg आपको dry matter मिल गया अगर आप हरे चारे पे और तूड़ी पे और फीड पे काम करते हैं आपका इससे पूरा हो जाएगा अगर आप सा बताना तो फिर आज के लिए इतना हैं मिलते हैं अगली वीडियो में खुश रहिए खुश हाल रहिए और अपना dairy farm को उच्चाईयों पर लेके जाने की पूरी कोशिश कीजिए इसी मैसेज के साथ थैंक्यू वेरी मॉच